आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question is which is the first CO2 acceptor in C3 pathway? Given question में बताना है हमें कि C3 pathway के लिए पहला CO2 acceptor कौन है ओके? अब C3 pathway को ऑल्सो एक और नाम से जाना जाता है that is Calvin cycle okay अब यहाँ अगर हम बात करेंगे C3 pathway की यानी कैल्विन साइकिल की तो ये डार्क रिएक्शन ऑफ फोटोसिंथेसिस में परफॉर्म होने वाला एक प्रोसेस है। यानी इस प्रोसेस को करने के लिए लाइट की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। कैल्विन साइकिल की अगर हम बात करेंगे तो इस पूरे प्रोसेस में टोटल तीन स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं ओके अब कौन कौन से तीन स्टेप्स हैं? सबसे पहले फिक्सेशन होता है ओके कार्बन फिक्सेशन। दूसरा जो स्टेप होता है उसको हम बोलते हैं रिडक्शन ओके कार्बन फिक्सेशन, फिर परफॉर्म होता है रिडक्शन एंड रिडक्शन के बाद हम यहाँ पर परफॉर्म करते हैं कैल्विन साइकिल में रीजेनरेशन स्टेप ओके तो ये तीन तरीके के स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं कैल्विन साइकिल में। अब पहला carbon dioxide acceptor C three pathway में कौन सा है, यहाँ हमें देखना है। गिवन डायग्राम हमने यहाँ पर सी थ्री साइकिल का लगा रखा है, यानी कैल्विन साइकिल का लगा रखा है। सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे कि एटमॉस्फेयर से आया हुआ कार्बन डाइऑक्साइड क्या हो रहा है, फिक्स हो रहा है। और कार्बन डाइऑक्साइड को फिक्सेशन के लिए, इसको फिक्स करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर आके एक एंजाइम बाइंड हो रहा है जिसको हम बोल रहे हैं क्या, रुबिस्को ओके अब ये जो रुबिस्को एंजाइम है ये कार्बन डाइऑक्साइड को क्या करता है, कन्वर्ट कर देता है थ्री पी जी ए में। यानी यहाँ पर हम कह सकते हैं कि तीन मॉलिक्यूल ऑफ पी जी ए यानी फॉस्फोग्लिसरिक एसिड में कार्बन डाइऑक्साइड कन्वर्ट हो रहा है और ये एक तीन कार्बन का स्टेबल प्रोडक्ट है, पहला स्टेबल प्रोडक्ट है। यानी हम कह सकते हैं कि कौन सा फर्स्ट कार्बन डाइऑक्साइड एक्सेप्टर है C three pathway, that is rubisco enzyme.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।